Future of bitcoin, क्या फ्यूचर है bitcoin का, प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा? आप सबका एक कॉमन सवाल है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फ्यूचर एक्चुअल में क्या है, कहां पे प्राइस जाएगा और इसका प्राइस बढ़ क्यों रहा है। एंड हम ये भी बात करेंगे, मान लेते हैं इंडिया में बैन हो गया फ्यूचर में cryptocurrencies, तो क्या होगा। अब आप अगर ये जानना चाहते हैं, इससे पहले मैं आपको एक रियल लाइफ इंसिडेंट भी बताता हूँ। मैंने बचपन में किताब पढ़ी थी रिच डैड पुअर डैड। उस किताब से मैंने बहुत कुछ सीखा है। उससे बहुत सारे फाइनेंशियल लेसन्स मुझे मिले हैं कि भैया पैसिव इनकम क्रिएट करनी है, एसेट्स क्रिएट करने हैं एंड लाइबिलिटीज को कम से कम करना है, और इसे मैंने अपनी पूरी जिंदगी में फॉलो किया है, जिससे मुझे बहुत फायदा भी हुआ है। अब उस किताब को लिखा था रॉबर्ट कियोसाकी ने। अब रॉबर्ट कियोसाकी को मैं काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा हूँ, उनके न्यूज़ लेटर्स को मैंने सब्सक्राइब किया हुआ है। अब जब उनके न्यूज़ लेटर्स मेरे पास रेगुलरली आ रहे हैं, रॉबर्ट कियोसाकी जी तारीफ कर रहे हैं bitcoin की। वो बोल रहे हैं जी मैंने लिया था छः साढ़े छः लाख रुपए का, अब आपको पता ही है पचास लाख रुपए टच हो गया और उसके बाद पच्चीस लाख पे भी आ गया। बट वो बोल रहे हैं कि भैया पचास लाख रुपए पे आप लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहे थे, आप डर रहे थे। अब आपका जो ये प्राइस है पच्चीस लाख पे आ गया, तो आपके लिए तो ये इन्वेस्टमेंट का मौका है। वो कह रहे हैं कि भैया गोल्ड, सिल्वर या फिर अगर आप रियल एस्टेट की भी बात करो तो ये जो आपका जो bitcoin है, जो cryptocurrency है, ये बहुत स्केयर एसेट है, ये बहुत लिमिटेड है, bitcoin की सप्लाई बहुत लिमिटेड है। तो आने वाले टाइम में रॉबर्ट कियोसाकी का मानना है कि जो bitcoin है वो साढ़े सात करोड़ तक जाएगा। अच्छा जी, उनका ये मानना है साढ़े सात करोड़ मतलब वन मिलियन डॉलर आज के हिसाब से, वो ऐसा मानते हैं। There is another person who I follow जिनका नाम है वॉरेन बफे। अब वॉरेन बफे कहते हैं bitcoin सब बेकार है। वॉरेन बफे बोलते हैं कि इसकी कोई इंट्रिंसिक वैल्यू तो है नहीं, bitcoin बिल्कुल वैसा है जैसा मेरे शर्ट का बटन, बहुत लिमिटेड यूज है इसका। तो वो bitcoin के और cryptocurrencies के टोटली अगेंस्ट है। अब मैं दोनों को ही फॉलो करता हूं, मैं किसकी सुनूं? आपको क्या लगता है कौन सही है और कौन गलत है? आप डेफिनेटली कमेंट्स में बता सकते हैं। बट मैंने अपनी ज़िंदगी में सीखा है कि there is no objective reality, सबको सब्जेक्टिव है। किसी को कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है, किसी को वही चीज़ बहुत बेकार लगती है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आपको एक पेंटिंग मिलती है और उस पेंटिंग को आप देखते हैं, मान लेते हैं कोई आर्ट वर्क है और आप उस आर्ट वर्क को देखते हैं, आपको लगता है भैया ये पाँच दस हज़ार की तो होनी चाहिए, आपको ऐसा लगता है। बट कोई उसी पेंटिंग के पचास लाख रुपए देने के लिए रेडी हो जाता है। अब क्या आप उस इंसान को रोक लोगे? आपको वो पाँच दस हज़ार की लग रही है, बट किसी इंसान को वो पचास लाख की लग रही है। हो सकता है किसी इंसान को वो पाँच करोड़ की भी लगे और वो पाँच करोड़ देने के लिए भी रेडी हो जाए। तो we can not stop this people. But बात आती है इस आर्ट वर्क की कीमत डिसाइड कौन कर रहा है? The answer is people.
सिमिलरली ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। आप एक टी शर्ट लेकर आते हो, टी शर्ट है सिर्फ दो सौ रुपए की। अब आप उस टी शर्ट पे साइन करा लेते हैं रोनाल्डो का। अब रोनाल्डो को बहुत सारे लोग जानते हैं, बट मान लेते हैं आप इंडिया में किसी ऐसी मार्केट में जाते हैं जिसमें रोनाल्डो को लोग नहीं जानते। अब आप बोलते हैं भैया मेरे पास टी शर्ट है उस पर रोनाल्डो के साइन है, तो लोग कहते हैं रोनाल्डो के साइन है तो मैं तो जानता नहीं इस इंसान को, मैं तो कहता हूँ जी दो सौ की जगह मैं तीन सौ दे दूंगा इस टी शर्ट के। कोई कहता है मैं पाँच सौ दे दूंगा। बट अगर आपको रोनाल्डो को कोई ऐसा फैन मिल जाता है जो कहता है जी इस टी शर्ट मैं तो इसके पचास हज़ार देने के लिए रेडी हूँ। अब मुझे आप एक बात बताइए, इस पचास हज़ार की कीमत किसने डिसाइड करी? ये पचास हज़ार की कीमत कैसे हो गई? ये किसी इंसान ने तो डिसाइड करी। It is all about a belief. Let me tell you, किसी चीज की एक्सेप्शनल कीमत होने के पीछे बिलीफ का बहुत बड़ा रोल है। अब bitcoin का प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ये इसी बिलीफ के ऊपर डिपेंड करता है। अब आप लोग आज block chain के बारे में पढ़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी बहुत सुपर्ब है, इसीलिए आप crypto पे ट्रस्ट कर रहे हैं। अब जैसे जैसे लोगों को bitcoin के बारे में पता लग रहा है, crypto के बारे में पता लग रहा है, लोग अवेयर हो रहे हैं, लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि अगर जैसे जैसे लोगों ने इन्वेस्ट किया, एंड जैसे robert kiyosaki बोल रहे हैं वन मिलियन तक जाएगा और ये साढ़े सात करोड़ तक चला गया, तो आज हमारी छोटी सी इन्वेस्टमेंट साढ़े सात करोड़ तक मान लो या ना भी पहुंचे, पांच करोड़ का भी हो गया, जो कि चीज आज पच्चीस लाख रुपए की है, तो लोगों को लग रहा है आज हम छोटा मोटा इन्वेस्ट भी कर देंगे तो वो भी कई गुना बढ़ जाएगा। And therefore people would like to invest in cryptocurrencies. अब बात आती है, मान लो आप भी इन्वेस्ट करना चाहते हो, पहला सवाल आप क्यों करना चाहते हो? क्योंकि आपको लगता है कि भैया मैं इस अपॉर्चुनिटी को मिस ना करूं, अगर प्राइस बढ़ेगा तो उसमें मेरा भी फायदा होना चाहिए। बट मैं आपको यहाँ पे बोल दूं, crypto में आप इन्वेस्ट कर रहे हो, bitcoin में इन्वेस्ट कर रहे हो, रिस्की है, डेफिनेटली रिस्की है। सो आप उतना ही पैसे इन्वेस्ट कीजिए जितना आप लूज करने के लिए रेडी हैं। अब बात आती है अगर आपको bitcoin में या आपको cryptocurrencies में इन्वेस्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हो। आज की वीडियो को स्पॉन्सर किया coinswitch kuber ने, जिनके प्लेटफॉर्म पे जाके आप सौ रुपए से इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो bitcoin के अंदर और 75 अदर cryptocurrencies के अंदर। अब आप कभी भी पैसा डाल सकते हो, कभी भी आप निकाल सकते हो, बहुत ईजी है। एंड आप ट्रेड कर सकते हो twenty four into seven, support भी आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मिलता है। cryptocurrencies की जब हम बात करते हैं, coinswitch kuber के पास छह मिलियन से ज्यादा यूजर्स हैं और इन्हें बैक किया हुआ है टाइगर ग्लोबल ने। अब इतना बड़ा एक इनका प्लेटफॉर्म है जिस पे आप बहुत इजीली cryptocurrencies में ट्रेड कर सकते हो। तो आप इनके प्लेटफॉर्म पे कैसे जा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आप इनके प्लेटफॉर्म पे जाके साइन अप कीजिए, आपको पचास रुपए का bitcoin फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। So if you want to trade और you want to invest into cryptocurrencies और bitcoin, you can definitely choose coinswitch Kuber, link description comment box में है। अब आगे बढ़ते हैं, जैसे मैंने बोला था, अब हम जब फ्यूचर की बात कर रहे हैं, एक सिनेरियो जरा इमेजिन करते हैं कि मान लेते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने bitcoin को या फिर जितनी भी cryptocurrencies है उन्हें बैन कर दिया, फिर क्या होगा? आपको पता है बीच में जब आरबीआई ने सारे बैंक्स को सर्कुलर दे दिया था कि भैया ट्रांजैक्शंस नहीं होंगी cryptocurrencies की, उसके बाद क्या हुआ, you already know कि फिर सुप्रीम कोर्ट ने बैन को लिफ्ट किया। अभी सब आराम से इन्वेस्ट कर सकते हैं, ट्रेड हो रहा है।
उस टाइम पे मेरा सवाल है कि bitcoin का प्राइस नीचे गया या ऊपर गया? आप कहते हो ऊपर गया, भाई फिर क्यों गया? आरबीआई ने तो रोक दिया था, बट प्राइस आपको बढ़ता हुआ दिखा। प्राइस इसलिए बढ़ता हुआ दिखा क्योंकि bitcoin का प्राइस सिर्फ इंडियन मार्केट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये ग्लोबल मार्केट के ऊपर अब डिपेंड कर रहा है। ऑल ओवर वर्ल्ड से लोग bitcoin में इन्वेस्ट कर रहे हैं और उन्होंने अपनी पोजीशन को होल्ड किया हुआ है। क्यों किया हुआ है? Because people believe in crypto, they believe in the power of blockchain, and उन्हें लगता है कि अभी bitcoin तो अभी शुरू हुआ है, बहुत ऊपर जाएगा। सो, अगर बैन हो जाता है तो प्राइस तो फिर भी बढ़ेगा। हो सकता है आपको ट्रेड में कुछ रिस्ट्रिक्शंस मिले, बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि bitcoin को लोग रोक नहीं पाएंगे। अगर गवर्नमेंट इसे बैन कर देगी तो लोग दूसरे तरीके निकाल लेंगे crypto के अंदर ट्रेड करने की, जो कि लोग करते भी हैं। तो अब इसे रोकना इम्पॉसिबल हो गया है। bitcoin अब इतनी बड़ी चीज़ बन गई है कि nobody can stop it, not even single country can stop it. China ने भी बीच में बैन किया, बट उसके बाद क्या हुआ? अभी आपको लग रहा है कि उन्होंने बैन कर दिया तो इस पर इम्पैक्ट पड़ा है, बट क्या कोलैप्स हो गया bitcoin? The answer is no. लोग अभी भी ट्रेड कर रहे हैं, प्राइस फ्लक्चुएट हो रहा है, and definitely people believe in the power of bitcoin, तो उन्हें लगता है ये ऊपर जाएगा। अब आपको क्या लगता है फ्यूचर में क्या होगा? प्राइस ऊपर जाएगा? robert kiyosaki सही है या warren buffett सही है? आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, जिससे लोग भी समझ पाएँ कि future of bitcoin क्या है एंड डेफिनेटली इसकी प्राइस को कौन बढ़ा रहा है। आप लोग बढ़ा रहे हैं। यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं हमें फॉलो कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you go self made.